तो Friends, welcome to sunbikclasses। ये वीडियो है eduteria के 5000 MCQ बुक के प्रैक्टिस सेट नंबर 13 एवं 14। इससे पहले का प्रैक्टिस सेट लोड कर दिया गया है, प्लेलिस्ट भी बना दिया गया है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर 13 के पहले प्रश्न से कि निम्न में से कौन सदिश राशि है। निम्न में से कौन सदिश राशि है? चाल क्या है जो अदिश राशि है, चाल प्रवणता जो है वो सदिश राशि है, तापमान अदिश राशि है, विद्युत धारा अदिश राशि है। इसका सही आंसर हो जाएगा चाल प्रवणता सदिश राशि है। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से कुल स्थिरीकृत कार्बन डाइऑक्साइड का लगभग आधा भाग पृथ्वी पर कौन स्थिरीकृत करता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी शैवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रक्त शर्करा को नियंत्रित करने के लिए इंसुलिन का स्त्रवण निम्नलिखित में से किस ग्रंथि द्वारा होता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अग्न्याशय। निम्नलिखित में से कौन सा डीएनए में नहीं पाया जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यूरासिल। अगला है, इनमें से किसकी उपस्थिति के कारण मानव रक्त का रंग लाल होता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन की उपस्थिति के कारण मानव रक्त का रंग लाल होता है। अगला है, सिंधु घाटी सभ्यता के अंतर्गत प्राप्त लिपि लिखी जाती थी, किसमें लिखी जाती थी? इसका आंसर हो जाएगा सी, पहली पंक्ति दाईं से बाईं ओर व दूसरी पंक्ति बाईं से दाईं ओर रहती थी। नेक्स्ट है, प्रथम बौद्ध संगीति के अध्यक्ष कौन थे? प्रथम बौद्ध संगीति के अध्यक्ष कौन थे? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी महाकश्यप। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चेन्नई, जबकि मुंबई, कोचिन और विशाखापत्तनम प्राकृतिक बंदरगाह है। अगला है, घेरी की नीति या सुरक्षा प्रकोष्ठ की नीति का जनक माना जाता है, किन्हें माना जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वारेन हेस्टिंग का। अगला है, वामपंथी विचारों पर आधारित फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब हुई थी? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में। नेक्स्ट है, विश्व में मछली उत्पादन की दृष्टि से महत्वपूर्ण ग्रांड बैंक निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में स्थित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अटलांटिक महासागर का उत्तरी पश्चिमी क्षेत्र में। अगला प्रश्न देखते हैं, सूची वन और सूची दो को मिलाना है। देखते हैं कि कैंटरबरी कहाँ है, तो ये है न्यूजीलैंड में, और ये जो पुस्ताज है वो है हंगरी में, जो बेल्ट है वो है दक्षिण अफ्रीका में, और जो पंपास है जो है अर्जेंटीना में। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखते हैं, वंदे मातरम किस राष्ट्रीय आंदोलन का मुख्य गीत था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी स्वदेशी आंदोलन। माउंटबेटन योजना के अंतर्गत कब पहली बार भारत विभाजन एवं पाकिस्तान निर्माण को स्वीकार किया गया था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को।
अगला है, निम्नलिखित में से कौन संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है और न ही वह संसद में बैठता है, लेकिन वह संसद का अभिन्न अंग है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, संविधान सभा का चुनाव निम्नलिखित में से किस आधार पर हुआ? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वयस्क मताधिकार पे। अगला है, देखते हैं कि भारतीय संविधान का कौन सा भाग और अध्याय संघ और राज्यों के मध्य विधायी संबंधों से संबंधित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भाग दो और अध्याय एक। नेक्स्ट है कि किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा मतदान करने की न्यूनतम उम्र सीमा इक्कीस वर्ष से घटाकर अट्ठारह वर्ष कर दिया गया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा। नील आंदोलन का जमकर समर्थन करने वाले हिंदू पेट्रियाट के संपादक कौन थे? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हरीशचंद्र मुखर्जी। अगला है, निम्नलिखित में से किसने हिंदी भाषा को भारत की राष्ट्रभाषा के रूप में स्वीकारा और पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग किया? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दयानंद सरस्वती ने। श्रम गहन उद्योग वह है जो क्या है, तो श्रम अधिक श्रमिकों की आवश्यकता होती है श्रम गहन उद्योग में। नेक्स्ट है, निर्धनता का दुष्चक्र का की अवधारणा निम्न में से किसके द्वारा दी गई है? निर्धनता का दुष्चक्र की अवधारणा निम्न में से किसके द्वारा दी गई? और इसका आंसर हो जाएगा रेगरर नकर्स के द्वारा। अगला है, वेद त्रयी कहा जाता है, किस वेद को वेद त्रयी कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद को वेद त्रयी कहा जाता है। अथर्ववेद इसमें नहीं आता है। खाली स्थान मुद्रास्फीति तथा बेरोजगारी के संबंधों को दर्शाता है और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, फिलिप्स वक्र मुद्रास्फीति तथा बेरोजगारी के संबंधों को दर्शाता है। नेक्स्ट है, बुग्याल तथा प्यार घास के मैदान किस प्रदेश में पाए जाते हैं? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उत्तराखंड में पाए जाते हैं बुग्याल तथा प्यार घास के मैदान। अगला प्रश्न है, जलवायु परिवर्तन का क्या कारण है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी। ग्रीन हाउस गैस, ओजोन परत का क्षरण और प्रदूषण, ये तीनों जलवायु परिवर्तन के कारण है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन प्रत्यक्ष कर है? तो आइए देखते हैं इनमें से कौन प्रत्यक्ष कर है। तो व्यक्तिगत कर प्रत्यक्ष कर है, निगम कर भी प्रत्यक्ष कर है, जबकि सीमा शुल्क और सेवा कर ये प्रत्यक्ष कर नहीं है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एक और दो प्रत्यक्ष कर है। नेक्स्ट है, पारिस्थितिकी शब्द किसने दिया था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हैकले ने पारिस्थितिकी शब्द दिया था। निम्नलिखित में से किस एक में ध्वनि की चाल सबसे अधिक होती है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लकड़ी में। अगला है विद्युत चुंबकीय तरंगे क्या है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अनुप्रस्थ तरंगे है विद्युत चुंबकीय तरंगे। निम्नलिखित में से वनस्पति पादप जगत का सबसे बड़ा समूह कौन है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, थैलोफाइटा। ऊर्जा का पिरामिड होता है, कैसा होता है? तो हमेशा सीधा होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित क्रांतियों में कौन सही सुमेलित नहीं है? तो खाद्य हरित क्रांति से यह सही सुमेलित है, दुग्ध उत्पादन श्वेत क्रांति से यह भी सही है, उद्यान सुनहरी क्रांति से यह भी सही है, कुक्कुट पालन भूरी क्रांति से ये गलत है, इसलिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। वर्ष 2021 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक लिंगानुपात वाले राज्य घटते क्रम में कौन है, इसे देखना है। और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केरल सबसे ज़्यादा, उसके बाद तमिलनाडु, उसके बाद आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए कि कौन एक दूसरे से मैच करता है। चलिए इसका देखते हैं कि तिलैया जो परियोजना है वो बराकर नदी पे है और पंचेत बांध जो है वो है दामोदर नदी पे, बाण सागर परियोजना है वो है सोन नदी पे और रंजीत सागर बांध परियोजना है रावी नदी पर, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन सा देश स्थलरुद्ध है, लैंडलॉक है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पराग्वे, जबकि उरुग्वे, वेनेजुएला और कोलंबिया लैंडलॉक देश नहीं है। अगला है, ग्रैंड कैन्यन घाटी निम्न में से किस नदी की धारा से बनी तंग घाटी है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कोलोराडो से। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सी समिति भारत में पंचायती राज से संबंध नहीं रखता है? और इसका आंसर हो जाएगा दिनेश गोस्वामी समिति, जबकि एल एम सिंघवी समिति, बलवंत राय मेहता समिति, अथुंगन समिति, ये तीनों पंचायती राज से संबंध रखता है। अगला है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा सिखों के लिए पृथक निर्वाचन की व्यवस्था की गई है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भारत सरकार अधिनियम 1919 के द्वारा। नेक्स्ट है, संविधान सभा की निम्नलिखित समितियों में किसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने नहीं की थी? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रांतीय संविधान समिति की, जबकि संघ शक्ति समिति, संघीय संविधान समिति और प्रारूप संविधान की जांच के लिए विशेष समिति की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने किए थे। अगला है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय की संवैधानिक पीठ के निम्नलिखित में से किस फैसले में मृत्युदंड की सजा में दुर्लभतम दुर्लभ सिद्धांत का प्रतिपादन किया गया? और इसका आंसर हो जाए ऑप्शन ए, बच्चन सिंह बनाम पंजाब राज 1980। अगला है, लव स्मैश सर्विस शब्द का संबंध किस खेल से है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लाल टेनिस से। नेक्स्ट है, टाइलर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पर्यावरण के क्षेत्र में। किस भारतीय भाषा को इटालियन ऑफ ईस्ट कहा जाता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तेलुगु भाषा को। अगला है, सारनाथ के धामेक स्तूप का निर्माण किस काल में हुआ था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मौर्य काल में। चंद्रगुप्त की बंगाल पर विजय किस अभिलेख से संबंधित है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, महास्थान से। चोल एक तमिल राजवंश है जिसकी राजकीय चिन्ह था, क्या था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बाघ। अगला है, देखते हैं कि एलोरा की गुफाओं का संबंध किस धर्म से रहा है। एलोरा की गुफाओं का संबंध किस धर्म से रहा? तो बौद्ध धर्म से सही है, जैन धर्म से ये भी सही है, और हिंदू धर्म से ये भी सही है। इन तीनों धर्मों से एलोरा के गुफाओं का संबंध रहा है। अगला है, गांधी के नाम के पहले महात्मा जोड़ा गया, कब से जोड़ा गया? इसका आंसर हो जाएगा चंपारण सत्याग्रह के दौरान के बाद से। अगला है, भारत में मुस्लिम शासन को किस शासक ने आरंभ किया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मोहम्मद गोरी ने। नेक्स्ट देखते हैं प्रैक्टिस सेट नंबर 14। उसके पहले प्रश्न को देखते हैं कि निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, वित्त आयोग के अध्यक्ष को। नेक्स्ट है, लोकसभा के अध्यक्ष को कैसे हटाया जाता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लोकसभा के तत्कालीन सदस्यों के विशेष बहुमत से पारित संकल्प के द्वारा। अगला है, बहुआयामी निर्धनता सूचकांक का संकेतक नहीं है। और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, आय। तुगलक काल में बिहार की राजधानी थी, कहाँ थी? तो आंसर हो जाएगा बिहार शरीफ। प्रकाश संश्लेषण के दौरान पैदा होने वाली ऑक्सीजन का स्रोत क्या है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जल। ऋग्वेद के 90 मंडल का संबंध किस देवता से है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सोम देवता से। नेशनल हेराल्ड अखबार के संस्थापक निम्न में से कौन थे? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जवाहरलाल नेहरू। प्राथमिक इंद्रधनुष में क्या होता है? और इसका आंसर होता है दो बार अपवर्तन और एक बार कुल आंतरिक परिवर्तन प्राथमिक इंद्रधनुष में होता है। मस्टर्ड गैस का उपयोग किया जाता है, किस रूप में किया जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, रासायनिक युद्ध में। भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के किनके द्वारा जारी किए गए थे? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हिंद यूनानी के द्वारा। देखते हैं सूची वन और सूची टू को सुमेलित करते हैं। तो यह है कि लोथल जो है उसके उत्खनन करता थे रंगनाथ राव जी, बनावली के उत्खनन करता थे रविंद्र सिंह बिष्ट, मोहनजोदाड़ो के जो थे वो राखल दास बनारसी थे और रोपड़ के यज्ञदत्त शर्मा थे। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी।
नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से किसे अजात शत्रु के लोकप्रिय उपनाम से जाना जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अजात शत्रु के लोकप्रिय उपनाम से जाना जाता है। शक्ति के पृथक्करण का सिद्धांत निम्नलिखित में से किस राजनीतिक विचारक ने दिया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मॉन्टेस्क्यू ने। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस मुख्य न्यायाधीश ने राष्ट्रपति के रूप में भी कार्य किया था? और इसका आंसर हो जाएगा option A, justice M Hidayatullah ने भी मुख्य न्यायाधीश थे जो राष्ट्रपति के रूप में कार्य किए थे। लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट निम्नलिखित में से किसे प्रस्तुत करती है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लोकसभा के अध्यक्ष को। अगला है, पराबैंगनी किरणें, एक्स किरणें, सूक्ष्म किरणें व गामा किरणों का तरंग दैर्ध्य आरोही क्रम में सजा है। और ये सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सूक्ष्म किरणें, पराबैंगनी किरणें, एक्स किरणें, उसके बाद होगा गामा किरणें। नेक्स्ट है, बिहार में कैदियों द्वारा नंगी हड़ताल किस आंदोलन के दौरान किया गया था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सविनय अवज्ञा आंदोलन के द्वारा। अस्थायी बंदोबस्त के अंतर्गत आने वाले क्षेत्रों में निम्न में से कौन शामिल नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सिंध क्षेत्र। नेक्स्ट देखते हैं, अगस्त घोषणा निम्न में से किसके द्वारा की गई थी? और इसका आंसर हो जाएगा आंसर सी, लॉर्ड मॉन्टेग्यू के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं, मिलान करने वाला कि कौन किससे मैच करता है। तो देखते हैं कि मैग्नीशियम जो है वो इसका हो जाएगा टैल्क, और पोटेशियम का हो जाएगा नाइटर, और कैल्शियम का जो हो जाएगा वो फास्फोराइट, और मैग्नीज का जो होगा वो पायरोल्यूसाइट हो जाएगा। इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखते हैं, द वे आउट पंपलेट किसके द्वारा प्रकाशित किया गया था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सी राजा गोपालाचारी के द्वारा। द वे आउट पंपलेट किसके द्वारा किया गया था? सी राजा गोपालाचारी के द्वारा। नेक्स्ट है, प्रथम आंग्ला मराठा युद्ध किस संधि के साथ समाप्त हुआ था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सालवाई की संधि के। नेक्स्ट है, नादिर शाह का आक्रमण किस मुगल बादशाह के काल में हुआ था? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मोहम्मद शाह के काल में, जिसे रंगीला बादशाह कहा जाता है। नेक्स्ट है, किस कांग्रेस सत्र में कार्यकारी कमेटी को सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने का अधिकार दिया गया था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लाहौर सत्र का। जी का मान सबसे कम या शून्य कहाँ होता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पृथ्वी के केंद्र में। द्रव्यमान दुगना करने से गति ऊर्जा पे क्या प्रभाव पड़ता है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दुगना हो जाता है। नेक्स्ट है, किस गैस को स्ट्रेंजर गैस भी कहते हैं? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जीनॉन को। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत सरकार का दायित्व है कि बाह्य आक्रमण एवं आंतरिक अशांति से राज्यों की रक्षा करे? इसका सही आंसर हो जाए ऑप्शन बी, अनुच्छेद 355। अगला है, घाटे की वित्तीय व्यवस्था का अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है? और इसका सही आंसर हो जाए ऑप्शन बी, मुद्रा आपूर्ति में वृद्धि हो जाता है। नेक्स्ट है, भारत के किस शहर में अटाला मस्जिद स्थित है? और इसका आंसर हो जाए ऑप्शन सी, जौनपुर। किस गवर्नर के समय द्वितीय आंग्ला सिख युद्ध संपन्न हुआ था? और इसका सही आंसर हो जाए ऑप्शन सी, लॉर्ड डलहौजी के समय। नेक्स्ट है, महालवारी व्यवस्था किसके द्वारा लागू किया गया था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, हॉल्ट मैकेंजी के द्वारा। राज्यपाल द्वारा जारी किए गए अध्यादेशों की स्वीकृति स्वीकृति की आवश्यकता है। इसका आंसर हो जाए ऑप्शन डी, विधानसभा के। नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन द्वारा राज्यों को सामाजिक और शैक्षणिक दृष्टि से पिछड़ा वर्गों, अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के लिए शैक्षणिक संस्थाओं में आरक्षण प्रदान करने हेतु विशेष उपबंध बनाने की शक्ति प्रदान की गई है? और इसका आंसर हो जाए ऑप्शन बी, तिरानवे संविधान संशोधन अधिनियम 2005 के द्वारा। अगला है, विधान परिषद की कुल सदस्यों में से कितना सदस्य राज्य में रह रहे हैं, स्नातकों तथा निर्वाचित होते हैं? और इसका आंसर हो जाए ऑप्शन ए, कुल सदस्य का एक बटा बारहवां भाग। मंदिर निर्माण कला का जन्म किस काल में हुआ था? और इसका सही आंसर हो जाए ऑप्शन सी, गुप्त काल में। मेगास्थनीज के अनुसार मौर्यकालीन समाज में किस वर्ग का अस्तित्व नहीं था? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ब्राह्मण का। नेक्स्ट है, प्रच्छन्न या छिपी हुई बेरोजगारी का अर्थ क्या है? और इसका आंसर हो जाए ऑप्शन डी, श्रमिक की सीमांत उत्पादकता शून्य। प्रच्छन्न या छिपी हुई बेरोजगारी का अर्थ है श्रमिक की सीमांत उत्पादकता शून्य है। अगला है, प्रसिद्ध महाकालेश्वर मंदिर किस नदी किनारे स्थित है? और इसका आंसर हो जाए ऑप्शन डी, क्षिप्रा नदी के किनारे। निम्नलिखित में से कौन घुमक्कड़ जनजाति नहीं है? और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, पिग्मी, जबकि कजाक, मसाई, लेपचा ये सब घुमक्कड़ जनजाति है। अगला है, 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित जनजातियों में कौन सबसे बड़ा समूह है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भील जाति। शीत ऋतु में भारत के उत्तरी भाग में वर्षा होती है। और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पश्चिमी विक्षोभ से। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सी नदी भूमि बंधित है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लूनी नदी। निम्न में से कौन सा भारत में निर्वनीकरण का प्रभाव नहीं है? निम्न में से कौन सा भारत में निर्वनीकरण का प्रभाव नहीं है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, शहरीकरण। नेक्स्ट है, कार्बन क्रेडिट की शुरुआत कहाँ से हुई? और इसका आंसर हो जाए ऑप्शन बी, क्योटो प्रोटोकॉल से। नेक्स्ट देख लेते हैं कि सुमेलित सूची वन और सूची टू को सुमेलित करना है। तो धोबन सोडा है वो है N A two C O three into ten H two O. और जो खाने वाला सोडा है वो है N H N A H C O three. विरंजक चूर्ण का फार्मूला जो हो जाएगा वो C A O C L C L हो जाएगा। और प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो फार्मूला हो जाएगा सी एस ओ फोर के whole twice into H two O हो। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस रंग का प्रकीर्णन सबसे ज़्यादा होता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बैंगनी रंग का। हाइड्रोलिक ब्रेक किस नियम पर आधारित होता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पास्कल के नियम से। रेडियो एक्टिवता की खोज किसने की? रेडियो एक्टिवता की खोज किसने की? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, हेनरी बेकुरल ने। अगला प्रश्न देखते हैं कि ज्वार पैदा करने वाला निम्नलिखित में से किन दो बलों के बीच का अंतर है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, गुरुत्वाकर्षण खिंचाव तथा केंद्र त्यागी बल। ये थे eduteria के प्रैक्टिस नंबर तेरह एवं चौदह। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।